आज जब रुद्र जागा तो उसने कहा कि मुझे लंच में कुछ ऐसी डिश चाहिए जो फास्ट फ़ूड भी हो और हेल्दी भी हो। बहुत सोचने के बाद जब मैंने फ्रिज में देखा तो मैंने देखा कि काफ़ी सारा दूध पड़ा हुआ था। तो सिंपली मैंने उसे पनीर बना लिया। हेलो दोस्तों, मेरा नाम मोनिका है और मैं स्वागत करती हूँ अपने पेज Swadisht Bhojan Recipe पे। तो इस तरह मैंने बनाया इसका पनीर, जो कि थोड़े से नींबू डाल करके या आप विनेगर भी यूज़ कर सकते हो। और घर घर पे ही फटाफट मैंने पनीर बनाया। अब इतनी सुबह सुबह पनीर तो कहीं बाहर मिलती नहीं और उसे फ़ास्ट फ़ूड भी चाहिए था जो हेल्दी भी हो। तो इसलिए मैंने पहले लगाया दिमाग के पहले इसको पनीर बनाया जाए, जिससे कि प्रोटीन का कमी पूरा हो जाएगा। और बस इसको मैंने छोटे छोटे क्यूब में काट लिया। इसको छोटे छोटे क्यूब में काटने के बाद में देखिए ये घर का पनीर है इसलिए ये थोड़ा बिखर रहा है, लेकिन फिर भी थोड़ी देर में ये सेट हो जाएगा। और फिर मैंने लिया एक पैन में घी, जो घी मैं घर पे मारती हूँ, घर पे जो मैं बनाती हूँ, इसकी भी रेसिपी मैंने ऑलरेडी अपने पेज पे लोड करके रखी हुई है। और मेरे पास भी कुछ गाजर और शिमला मिर्च बचे हुए थे और बस इसको मैंने इस तरह से डाल के इसको सौटे करने के लिए चढ़ा दिया। अब इतनी सुबह सुबह जल्दी जल्दी में तो कुछ वैसा बन नहीं पा रहा था, फिर भी मैंने इसे बनाने की कोशिश की। और जिधर जब तक मेरा सब्ज़ी सौटे हो रहा था तब तक मैंने उधर एक तवे पे रोटी की चढ़ा दी, रोटी नहीं पराठा। और इधर जो मैंने देखिए हमारा जो पनीर था वो सेट हो चुका था और इसको मैंने इस पर डाल दिया है। अब पनीर के साथ में इसको थोड़ा मैं भून लूँगी। भूनने के बाद इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक, जो कि आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग होगा। तो यहाँ पे मैंने देखिए थोड़ा सा मसाला और नमक मिलाया। ये जो मैंने चुटकी भर मसाला मिलाया है ये मेरा सीक्रेट मसाला है, इसकी भी रेसिपी मैंने ऑलरेडी डाल रखी है, आप चाहो तो जाके आराम से देख सकते हो। और ये बना के खाना बहुत टेस्टी होता है। जब तक मेरा इधर सब्ज़ी सौटे हो रहा था तब तक मेरी पराठे भी बन चुके थे। और एक बस अब यहाँ पे इसको मैं लाई हूँ फाइनल टच के लिए। अब तक बहुत लोग समझ गए होंगे कि मैं यहाँ पे क्या बनाने वाली हूँ। यस, मैं यहाँ पे काठी रोल बना रही हूँ उसके लिए, जो फास्ट फूड तो है ही, बट ये बहुत टेस्टी बहुत हेल्दी है, जिसमें फाइबर, प्रोटीन, कार्ब्स तीनों के प्रॉपर मात्रा में मैंने डाला है। तो बस इस तरह से सिंपली मैंने लगाया टोमेटो सॉस। आप चाहो तो इस पर ग्रीन चटनी भी लगा सकते हो, बट रुद्र नहीं खाता ग्रीन चटनी, तो मैंने यहाँ पे टोमेटो सॉस लिया है। और जो हमारी ये फीलिंग थी उसको मैंने इसमें डाल दिया है। इतने सब्जी और इतनी फीलिंग से हमारे दो काठी रोल बने थे, एक मैंने बड़े वाले को दिया और एक मैंने छोटे वाले को दिया। सिंपली आप इसमें कोई भी अपने पसंद की मसाला डाल, ये मसाला जो सब्जियाँ होती है वो आप डाल सकते हो। मैंने कम ही मसालों पे बनाया और इस तरह से इसको रोल कर दिया। रोल करने के बाद ये जो आता है पेपर, जो आता है फूड पेपर, ये क्या होता है ठंडे के दिन में खाने को बहुत गर्म रखता है। तो इस तरह से मैंने रेडी किया उसके भी पसंद का और मेरे भी पसंद का फूड, जो कि फास्ट फूड तो था ही, साथ में हेल्दी था। ऐसे ही वीडियोस के लिए हमारे साथ बने रहें। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो।